इसका सेवन नंबर है आपका टेन और अंदर है cos inverse eight by seventeen तो इसे भी मुझे टेन में कन्वर्ट करना होगा कॉस को। तो चलिए मैं यहाँ पे अगर एक राइट एंगल ट्रायंगल ले लूँ, ठीक है? तो ये आपका राइट एंगल ट्रायंगल हो गया। अगर ये एंगल लेता हूँ तो आपको पता है कॉस में बी बाई एच होता है। तो ये बेस हो जाएगा आपका एट और हाइपोटेनस हो जाएगा सेवनटीन तो परपेंडिकुलर निकालना होगा। तो P इक्वल टू में रूट अंडर एच का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर सॉल्व करते हैं रखे। सेवनटीन का स्क्वायर माइनस एट का स्क्वायर सेवनटीन का स्क्वायर टू एटी नाइन और एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर यानी कि रूट अंडर टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव आएगा, यानी ये फिफ्टीन हो जाएगा। परपेंडिकुलर आपका फिफ्टीन आ गया। तो हम लोग यहाँ लिख सकते हैं tan tan inverse P by B होता है ना जी फिफ्टीन बाई एट तो मैंने आपको प्रॉपर्टी बताया हुआ है कि टेन टेन इनवर्स एक्स का एक्स हो जाता है, जहाँ एक्स किससे बिलोंग करता है? आर से। एक्स आर से बिलोंग करता है। ये ना मैंने आपको बता रखा है। तो यहाँ पे ये क्या आ जाएगा? देख लो, ये आप रियल है ना फिफ्टीन बाई एट इसका आंसर। समझ गए? Tan tan inverse fifteen by eight तो फिफ्टीन बाई एट इसका आंसर हो जाएगा।